Hello friends, welcome back to my channel the taste of India. तो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं बहुत ही टेस्टी, बहुत ही सुंदर सी ये दिखने वाली बर्फ़ी। ये जो बर्फ़ी है झटपट से बन जाती है। इसकी जो रेसिपी है बहुत ही सिंपल है और ingredients भी बहुत ही कम लगने वाले हैं। और फ्रेंड्स, यकीन मानिए, अगर आपने इस रेसिपी को एक बार ट्राई किया ना तो इसे आप बार बार बना के खाना पसंद करेंगे। इतनी टेस्टी ये बर्फ़ी बनी है। तो चलिए देर नहीं करनी चाहिए, इसे बना लेते हैं। तो इसे बनाने के लिए करना क्या है, एक पैन के अंदर डाला है मैंने Aadha litre दूध और फिर इसे अच्छे से हमें बॉईल होने देना है। मैंने फुल फेट दूध लिया है और अच्छे से एक बार इसे हाई फ्लेम पे मैंने कर लिया है इस तरह से बॉईल। हल्का सा जब ये बॉईल हो जाए तब हमें इसे मीडियम फ्लेम पे अच्छे से इस तरह से चलाते रहना है लगातार, जब तक कि ये फिर से गाढ़ा ना हो जाए। तो अच्छे से मैं इसे लगातार चला रही हूँ। जब हल्का सा ये गाढ़ा हो जाए, हमें डालनी है इसमें चीनी। तो मैंने इसमें एक बाउल चीनी डाली है। आप टेस्ट में अगर चीनी ज़्यादा खाना पसंद करते हैं तो आप ज़्यादा कर सकते हैं, कम खाना पसंद करते हैं तो चीनी कम कर सकते हैं। वैसे जो मैंने इसके अंदर एक बाउल चीनी डाली है वो इसमें बिल्कुल परफेक्ट है मेजरमेंट। तो आप अगर इतनी ही रखेंगे तो वैसे भी ये टेस्टी बनेगी। अब इसे हल्का सा हमें फिर से बॉईल करना है। चीनी डालने के बाद जब चीनी मेल्ट होती है तो हल्का सा दूध वापस से ये इस तरह से होने लगता है। और फिर दो से तीन बॉईल आने के बाद मैंने इसमें डाला है coconut powder, जिसे हम खोपरे का बूरा भी कहते हैं। डेढ़ बाउल भर के मैंने इसमें डाल दिया है और लगातार इस तरह से हमें इसे चलाते रहना है। एक मिनट भी मैंने इसे नहीं छोड़ा है। इस तरह से चलाते हुए मैंने इसे पका लिया है। आप देख सकते हैं अच्छे से ये खदकने लगा है, हल्का सा फिर से ये गाढ़ा होने लगा है और किनारियाँ छुड़ाते हुए हमें इस तरह से इसे पकाना है ताकि जो भी दूध है वो इसका मावा बनके इसके अंदर सेट होता जाए। अब इसमें फ्लेवर के लिए मैंने डाला है हल्का सा गुलाब जल और फिर से इस तरह से कर लिया है मैंने इसे मिक्स, ताकि इसमें हल्का सा गुलाब जैसा टेस्ट भी आए। अगर आपके पास हो तो डालें, वरना आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। अब आप देख सकते हैं इस तरह से गाढ़ा होने लगा है। मीडियम फ्लेम पे मैं इसे लगातार पका रही हूँ और आप देख सकते हैं जैसे मावा होता है ना रेशे वाला, बस वैसा ही ये होने लगा है। तो हमें अच्छे से इसे पकाना है। और फ्रेंड्स, जो बैकग्राउंड में आवाज़ें आ रही हैं उसके लिए आप मुझे माफ़ कीजिएगा। और फ्रेंड्स, अच्छे से हमें जब तक वो पकता है एक प्लेट को घी लगा के अच्छे से ग्रीस कर लेना है। आप चाहे तो थाली में बना सकते हैं, प्लेट में बना सकते हैं या बर्फ़ी वाली ऐसी ट्रे में बना सकते हैं। घी लगा के अच्छे से मैंने इसे ग्रीस करके रख दिया है साइड में, ताकि हम बर्फ़ी बनाएं, बर्फ़ी का मिश्रण इसमें डालें तो अच्छे से ये सेट हो जाए।
अब इधर से अच्छे से ये गाढ़ी होने लगी है, आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से गाढ़ी जब ये होने लगे तब हमें इसमें डालना है एक छोटा चम्मच देसी घी। देसी घी डाल के फिर से मैंने इसे अच्छे से कर दिया है मिक्स और फिर इलायची पाउडर इलायची पाउडर डाल के हल्का सा इसे मिक्स कर लिया है। हमें तब तक इसे पकाना है जब तक कि ये पैन ना छोड़ दे। फिर मैंने इसमें फूड कलर डाला है, तो मुझे ग्रीन कलर की बनानी है, इसलिए मैंने हल्का सा दो पिंच ग्रीन फूड कलर डाला है। पर्सनली मुझे ग्रीन कलर बहुत पसंद है, इसलिए मैंने ग्रीन डाला है। आपको कोई और पसंद हो तो वो डाल सकते हैं, या चाहे तो आप इसे सिंपल भी रख सकते हैं। सिंपल भी बहुत अच्छी लगती है, तो आपकी चॉइस है ये। तो वाइट भी बहुत अच्छी लगती है, तो वैसे भी आप इसे रख सकते हैं। अब अच्छे से ये पक चुकी है, हल्का सा इसने पैन छोड़ दिया है। तो जो ग्रीस करके ट्रे रखी थी उसके अंदर सारा मिश्रण हमें डाल देना है और तुरंत ही हमें इसे इस तरह से सेट कर लेना है ताकि अच्छे से हम इसे जमा सके। तो चम्मच की सहायता से अच्छे से मैंने इसे दबा दबा के कर दिया है सेट। और इसे इस तरह से सेट करने के बाद मैंने आधा घंटा ठंडा होने के लिए रख दिया है। फ्रेंड्स, ये जो बर्फ़ी है आप इसे व्रत में भी खा सकते हैं, बहुत अच्छी बनती है फ्रेंड्स। और अगर आप चाहें तो इसमें मिल्क पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। अगर आपको दूध ऐड नहीं करना हो तो आप इसमें मिल्क पाउडर ऐड कर सकते हैं। आधे घंटे बाद अच्छे से सेट हो चुकी है। अब कर लेते हैं भाई इसकी कटिंग। तो आप देख सकते हैं जिस तरीके से चाकू चल रहा है, मतलब बहुत अच्छे से ये जमी है। अच्छे से इसकी कटिंग कर ली है। मुझे तो अभी से बहुत सुंदर दिख रही है और इसका कलर तो वाह भाई क्या ही कहना। अब इसकी कटिंग कर ली है मैंने और प्लेट में इस तरह से मैं इसे निकाल लूँगी। फ्रेंड्स, आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपको और नई नई रेसिपीज़ मिलती रहे। और फ्रेंड्स, मैंने बहुत प्रकार की बर्फ़ी इसी चैनल पर डाली है, वो भी आप चेक कर सकते हैं, बहुत ही सुंदर दिख रही है। अब मैं इसे झटपट से खा लेती हूँ। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो मुझे कमेंट करना ना भूलिएगा। आप देख सकते हैं कितनी सॉफ्ट बनी है, इसके इस तरह से पीसेस तोड़ने से पता चल रहा है कि ये कितनी सॉफ्ट बनी है। अगर पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिएगा। आप भी बनाएं, एंजॉय करें। Thank you so much.